Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. मैं हूं चेतना। आज मैं आप लोगों के लिए जीके के कुछ क्वेश्चंस एंड आंसर लेके आई हूं जो आप अपने क्लास 2 और क्लास 1 के बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ 20 क्वेश्चंस जो है वो शेयर करूंगी। सो होपफुली ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। सो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं KidsLearningFun पे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जा करके अगर आप प्रेस कर देते हैं तो आपको आने वाली सभी मेरी चैनल की वीडियोस जो है वो मिल जाएंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम 5 टू 6 इयर्स और 6 टू 7 इयर्स के बच्चों के लिए आप प्लीज़ जीके के कुछ क्वेश्चंस आंसर लेकर आइए ताकि हमारे बच्चों को हेल्प हो जाए। तो चलिए आज उसी पे मैंने ये वीडियो को प्रिपेयर किया है। So first question we have, how many months in a year, यानी कि एक साल में कितने मंथ्स होते हैं। तो बच्चों आंसर है इसका 12 months. How many months? 12 months in a year. Next question we have, who is the first citizen of India? हमारे इंडिया का जो फर्स्ट सिटीजन है यानी कि जो नागरिक है वो कौन है? तो हमारे देश का फर्स्ट नागरिक है यानी कि सिटीजन है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। जो हमारे प्रेसिडेंट है वो हमारे फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which is the festival of colours, यानी कि रंगों का त्योहार कौन सा होता है? तो रंगों का त्योहार होता है बच्चों होली। कौन सा त्योहार होता है? होली। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which is the smallest bone in human body? हमारी ह्यूमन बॉडी में सबसे स्मॉलेस्ट यानी कि सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है stapes. Next question we have, who is current prime minister of India? PM मैंने शॉर्ट में लिखा है, इसको हम कहेंगे प्राइम मिनिस्टर, यानी कि हमारे देश के प्रधानमंत्री कौन है, इंडिया के प्रधानमंत्री कौन है? सो आंसर है इसका Narendra Modi. Next question, what is the name of national sports? What is the name of national sports? National sports हमारा कौन सा है? तो नेशनल स्पोर्ट्स कौन सा है बच्चों? हॉकी। हमारा जो नेशनल गेम है वो है हॉकी। इंडिया का नेशनल गेम हॉकी है। Next question, who wrote the national anthem? जो हम नेशनल एंथम गाते हैं, जन गण मन अधिनायक जय हे, तो वो किसने लिखा है, क्या पता है आपको बच्चों? उनको लिखने वाले हमारे राइटर हैं रविंद्रनाथ टैगोर। किसने लिखा है? Rabindranath Tagore wrote the national anthem. Next question, what is the nearest star? हमारा नियरेस्ट स्टार कौन सा है? नियरेस्ट स्टार है बच्चों सन, सूरज है ना, वो हमारा नियरेस्ट स्टार है।
Next question number 9, how many players in a hockey team? हमने पहले क्वेश्चन देखा था कि हमारा नेशनल स्पोर्ट्स क्या है, तो हमारा नेशनल स्पोर्ट्स क्या था बच्चों? हॉकी था। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि हॉकी की टीम में कितने प्लेयर्स होते हैं? तो हॉकी की टीम में बच्चों 11 प्लेयर्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When we celebrate Republic Day? Republic Day means गणतंत्र दिवस हम कब सेलिब्रेट करते हैं, कब मनाते हैं? तो रिपब्लिक डे हम मनाते हैं 26 जनवरी। कब मनाते हैं बच्चों? 26 जनवरी। Next question, when we celebrate Independence Day? हम इंडिपेंडेंस डे कब मनाते हैं? फिफ्टींथ ऑफ अगस्त। कब मनाते हैं बच्चों? फिफ्टींथ ऑफ अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं इंडिपेंडेंस डे एंड 26 जनवरी को हम सेलिब्रेट करते हैं Republic Day. So next question we have, how many colours are in a rainbow? Rainbow के अंदर कितने कलर्स होते हैं? सो रेनबो के अंदर बच्चों 7 कलर्स होते हैं। कितने कलर्स होते हैं? 7 कलर्स। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So next question we have, which is the longest river in the world? सबसे लंबी नदी कौन सी है वर्ल्ड के अंदर? सो, सबसे लंबी नदी जो है बच्चों वो है नील रिवर। कौन सी है? Nile river. Next question number 14, which is the highest mountain on earth? Highest mountain कौन सा है अर्थ के ऊपर? माउंट एवरेस्ट। कौन सा है बच्चों? Mount Everest. Question number 15, who is the second citizen of India? हमारे इंडिया में सेकंड सिटीजन ऑफ इंडिया कौन है बच्चों? तो वो कौन है बच्चों बताओ? वो है हमारे vice president of India. First citizen of India है हमारे president of India and second citizen of India है हमारे vice president of India. Next question number 16, name of national bird of India. National bird कौन है इंडिया का? पिकॉक। आंसर है बच्चों peacock. Question number 17, name of national animal of India. National animal कौन है इंडिया का? आंसर है बच्चों टाइगर। क्या आंसर है बच्चों? Tiger is the national animal of India. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 18, when we celebrate Gandhi Jayanti. Gandhi Jayanti हम कब सेलिब्रेट करते हैं? महात्मा गांधी जी की सेलिब्रेशन हम कब करते हैं उनके बर्थ की?
सेकेंड अक्टूबर। कौन सा डेट है बच्चों? Second October. Name of national flower of India. हमारा नेशनल फ्लावर कौन सा है बच्चों इंडिया का? लोटस। आपको पता है ना लोटस कमल का फूल होता है, तो लोटस हमारा जो है वो नेशनल फ्लावर है इंडिया का। चलिए लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, उसे भी हम देख लेते हैं। How many days in a year? हमारे ईयर में कितने डेज होते हैं? तो आंसर है बच्चों इसका 365 days. 365 days. And how many days in a week? एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं बच्चों? 7 days in a week. And year में होते हैं 365 डेज। तो आज हमने 20 क्वेश्चंस को लिया है क्लास 1 एंड क्लास 2 के लिए। सो आई होप ये जीके के क्वेश्चंस आंसर जो हैं आपके लिए और आपके बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो आप अपने क्लास फर्स्ट एंड क्लास 2 के बच्चों के साथ इनको शेयर ज़रूर कीजिए, उनको याद करवाइए ताकि उनकी जो मेमोरी है उनमें इन क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से आप बता पाएँ, उनको समझा पाएँ, उनको याद करवा पाएँ। तो अगर आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है, क्योंकि जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं जिन्होंने मुझे जीके के क्वेश्चन आंसर बनाने के लिए कहा था, तो आप लोगों को अगर आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, KIDSLEARNINGFUN को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.